प्रदार मंत्री जी ने मन की बात में अंगदान के लिए आवान किया है तो देश भर में उसके लिए एक वातावरन बनाए मैं जब छोटा था तो महरशी दधीची के बारे में पढ़ा था एक बार देवताओं और दानवों में लड़ाई हो रही थी तानव लगातार जीत रहे थे देवता हार रहे थे सब देवता मिलका ब्रह्मा जी के पास गए और कहा कि कैसे होगा देवता हार गए तो जो दैव संस्कृती है ये भी नश्ट हो जाएगी तो ब्रह्मा जी ने कहा कि धर्ती पर एक रिशी हैं महर्शी दधीची उनकी हड़ियों में उनकी तपस्या का बल है अगर वो हड़िया अपनी मर्जी से दान कर दें तो उनसे वज्र बनेगा उससे रक्षा होगी इंद्र मानने गई प्राम्मन का भेश बना कर गई तधीची ने पहचाना और जब सुना कि उनकी हड़ियों से वज्र बन करके देवताओं की और मानवता की रक्षा होगी तो प्रसन्ना हो गई कहने लगे शरीर तो मिट्टी होता है मेरी मिट्टी काम आएगी तो उन्होंने आसन लगाया अपने प्रानों को यहां पर केंद्रित किया दान देरे का संकल्प किया और अपने प्रान छोड़कर ईश्वर में मिल गई उनकी हड़ियों से वज्र बना उस वज्र से देवताओं की रक्षा हुई यह जब से सुना था तब से मुझे लगता था कि हमारी हड़ियां भी हमारा शरीर भी कुछ काम आएगा क्या 1994 में जब Transplantation of Human Organs Act आया तब एक रास्ता खुला हमारे भी अंग काम आ सकते तब मालुम पढ़ा कि Medical College के बच्चों को अपनी पढ़ाई के लिए मानव शरीर चाहिए कुछ दोस्त बैठे हुए थे दोस्तों का मिलके संकल्प हो गया हमने अपनी वसीयत बनाई और जाकर के रजिस्टर के पास में वो रजिस्टर कर दी यह हमारे मरने के बाद हमारे पूरे शरीर को किसी Medical College को दान कर दिया जाए वो एक उंगली से शुरू करते हैं उसको पोर-पोर खोल के समझते हैं कि बनावट में क्या है उंगली के हर जोड को शरीर के हर जोड को हमारे शरीर में जितनी धमनिया हैं, जितनी आर्टरीज हैं, जितनी बोंस हैं, जितने बैंड्स हैं, जो कुछ भी है, बच्चे उस पर पढ़ते हैं, दो तरह की मृत्य होती है, एक तो जब रिजयगाती रुख जाती है, तो वो मृत्य होती है, मैं इसको बोलूँगा नॉर के डॉक्टर ये घोशित करते हैं, परिक्षन के बाद, कि यह विक्ति कभी होश में आही नहीं सकता, असंबव हो गया, पर हार्ट चल रहा होता है, उसको ब्रेन स्टेम डेथ कहते हैं, नॉर्मल डेथ में आखें दान होती हैं, और स्किन दान हो सकती है, खाल, और यह दान और अगर ब्रेन स्टेम डेथ हो जाती है, दिमाग मर जाता है, ह्रिदय चल रहा होता है, तो ह्रिदय दान होता है, किड्नी दान होती है, लिवर दान होता है, शरीर का हर इस्सा ऐसे आट-nौ लोगों को, आठनों अंग काम में आते हैं दोनों आखें काम में आते हैं अब ये बार ठीक है कि हिदाय निकालने के लिए किड्नी लीवर लगाने के लिए एक सुपर स्पेशलेटी हॉस्पिटल चाहिए लाइसिंस चाहिए तो वो दान तो सब जगा नहीं हो सकता दिल्ली एंसियार में तो सब जगा हो सकता है पर कोई गाव में सोचे कि मैं करूँ तो नहीं हो सकता साल देट साल पहरे तक तो पटना में भी आई बेंक नहीं था तो अभी हम लोग तो किवर एंसियार में काम कर रहे हमारे जैसे काम और लोग भी अरेक शेहरों में कर रहे हैं मेट्रोपॉलिटिन सिटीज में सुविधाय जहां बड़ा सुपर स्पेशिडिटी हॉस्पिटल है लाइसें से वहां सुविधाय जब तक हमारे जैसा कोई NGO बीच में नहीं जुड़ता तब तक वहां बहुत अच्छा सह योग नहीं मिलता हम लोगों ने तो काम इसलिए शुरू किया कि मेडिकल कॉलेजिस में उस समय बहुत सहयोग नहीं मिलता था तो हमारा तो कोई कॉलेज नहीं है कोई गाड़ी भी नहीं है कोई एक भी करमचारी भी नहीं है हम सब मित्र मिलकर के एक पुल बन जाते हैं दा पुल हम जब तक चलाएंगे जब तक एक अच्छे भारत का निर्मान का हमारा स्वपन पूरा नहीं हो जाता है। वहाँ पे बुद्धों ने इस काम को नेत्रदान को अपने हाथ में लिया। एक बार बुद्ध धरम गुरुओं ने नेत्रदान को कर्तब घोशित कर दिया। फिर तो सब लोगों ने साथ देना शुरू कर दिया। एक वेबसाइट है देहदान.org जिसको देहदान करने का मन करें अंगदान करने का मन करें वहाँ से फॉर्म डाउनलोड कर ले। घर में बताना जरूरी है। घरवालों की सहमती भी जरूरी है। मुझे एक ने कहा कि घर में पता नहीं चलना चाहिए। मैंने का ऐसा कैसा होगा। तो मरोगे तो फोन घर वाले तो तुम तो नहीं कर सकते ना। तो फॉर्म वहाँ से डाउनलोड करके प्रिंट करना, भरना, घर के वहाँ के अस्ताक्षर कराना, हमको भेजना। हम रजिस्टर कर लेते हैं, आइडेंटिटी कार्ड भीजते हैं। और उसके बाद जब वह समय आता है, तो किसी देहदानी की मित्यू होती है, तो उसके परिवार ने हमारी हेल्प लाइन पर केवल एक फोन करना होता है। वह एक फोन आने के बाद बागी की सारी जिम्मेबारी हम लेते हैं। अपना एक कार्यकरता उस परिवार से संपर्क करता है, सुविधा का समय तेह करता है, घर पर ये आँखों का दान करता है, शरीर को लिजानी की ववस्था करता है, जितने कागज हैं वो पूरे कराता है और दान संपन्न करने तक हम काम करते हैं। हमें प्रसंदता है कि इस काम के लिए लोग आगे आ रहे हैं। हमें संतोश है कि लगबग 130 शरीर हम मेडिकल कॉलिजिस को भेट कर चुके हैं। इसका नाम प्रतिक्षा सूची में है और हम आखे नहीं दे दें। कॉर्णियल ब्लाइडनेस को देश से मुक्त कर देंगे, दिल्ली को मुक्त कर देंगे। अस्पताल में चार लोगों को एक शरीर चाहिए, अभी 28-30 को एक शरीर बिलता है। 2019 तक देहदान इतनी बड़ी संख्या में होने लगेंगे कि हर एक मेडिकल कॉलिज की आवशक्ता को पूरा करेंगे। यह एक ऐसा यग्य है जो स्वस्थ सबल भारत बनाता है।